अगर आपने मेरे चैनल पर अगर आपने मेरे चला भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजेगा चलिए बिना देरी के सुरू करते हैं आज की वीडियो डेडिकेटेड फेर्ट कोरिडोर कोर्प्रेशन आफ इंडिया लिमिटेड डिएफ सी इंडिया में माल गड़ियो के लिए अलग से ट्रेक्स और भारती रेलवे का अभी तक सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है अगर आप नहीं आये मेरे चैनल पर नहीं जानते हैं यह क्या है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दिये हैं देख लीजे उन वीडियो को पूरा दोस्तों लॉक्डाउन के वक्त अभी प्रिजेंट ली चालू किया है दीएफसी ने वह भी बताऊंगा तो बने रहे वीडियो के साथ में और सब्सक्राइब कर लेना ऐसे अपडेट को और पाने के लिए डीएफसी के जो एमडी है अनुराक सचान जी उनका भी इसी महीने के स्टार्टिंग में एक स्टे बिल्डिंग ब्रिजेश एंड ट्रैक लाइनिंग विच ट्रिक्वार मिनिमम मुवमेंट अफ लेवर फॉम बन प्लेस टू अनदर तो ऐसा काम चालू किया गया है जैसे कि ब्रिजेश की जो बिल्डिंग है उनको बनाने के लिए थोड़ा बहुत जो काम होता है ट्रैक की फोटो देख पा रहे हैं इस अभी फोटो अभी अप्लोड की गई है डी एफ इसी मंत की फोटो है और अब जहां-जहां-जहां काम चालू हो चुका है मैं बताता हूं मिल जाईगी कि और आप बात करते हैं ट्रैक वही फोट है जहां तक हमारे डबू सिजढ गा बार और यहां पर काम चुका है дर ज element एफस्सकुत 900 अगला कि अंदर से चाहरे लिट साउंट को मुंबाइज सो एक बनाय जाए उस यूद्सक्ट काल है उस वाइद से प्रोटॉकोल का मपाढड करते लिए इस काम को चाहरे आ है तो मंबय गुजरात दोनों में ही काम चालू है अब सबसे बड़ी बात यह WDFC का तो सबसे बड़ा स्टील ब्रीज है वह स्टील ब्रीज जो कि नर्मदा रिवर के उपर बन रहा है ब्रिज नंबर 57 इस ब्रीज का कंस्ट्रक्शन का काम चालू है और धीमेदे में इस काम को आगे बढ़ाया जा रहा है 1.4 किलो मेटर लंबा यह ब्रीज है और यह WDFC में पढ़ने वाला सबसे लंबा ब्रीज है जो कि नर्मदा रिवर के पर बन रहा है यह बन रहा है भारूच डिस्ट्रिक्ट जो कि टीट में जनकारी दिये गई है आप देख सकते हैं इसकी मैं वीडियो चला देता हूं दोस्तों इस तरह की कुछ अभी खबर है ऐसी बहुत सारी खबरे है वीडियो धीमेदे में आते रहेंगे मेरे चलन के साथ जुड़े रही है और देखते रहे इस वीडियो को और अप झाल